बच्चों, किसी पदार्थ की स्थायी दशा बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि पदार्थ के ऊष्मीय गुणों का अध्ययन स्थायी दशा में ही किया जाता है। परिवर्ती दशा में उनके गुणों का अध्ययन करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। हम स्थायी दशा में ही छड़ के ऊष्मीय गुणों का अध्ययन करते हैं। यहाँ हम अब ऊष्मीय चालकता गुणांक के बारे में बात कर लेते हैं। मान लेते हैं हमारे पास एक छड़ है जिसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ए है। तब उस इस छड़ में हम ऊष्मा देते हैं क्यू, ऊष्मा क्यू देते हैं, और इस छड़ का जो लंबाई है वो एल है, और दोनों फलकों का तापमान T1 और T2 है। पहले का T1 है और उधर का जो है T2 है, मतलब तापांतर हो गया T1 माइनस T2। तो स्थायी दशा में जो ऊष्मा दे रहे हैं तो ऊष्मा जो प्रवाह होगा, ऊष्मा प्रवाह अनुक्रमानुपाती होगा छड़ के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल ए के, क्योंकि छड़ जितना मोटा होगा ऊष्मा प्रवाह उतना अधिक होगा। तो Q प्रोपोर्शनल टू A। फिर जो ऊष्मा प्रवाह है वो तापांतर के भी अनुक्रमानुपाती होगा, मतलब कि Q प्रोपोर्शनल टू होगा T1 माइनस T2। उसके बाद जितने समय तक हम ऊष्मा का प्रवाह करेंगे, जितने समय तक हम ऊष्मा देंगे, ऊष्मा का प्रवाह उतना ज़्यादा होगा। तो ऊष्मा का प्रवाह Q प्रोपोर्शनल होगा T के, जितना ज़्यादा समय होगा ऊष्मा का प्रवाह भी उतना अधिक होगा, तो Q प्रोपोर्शनल टू होगा T। यहाँ जो स्मॉल t है वो टाइम है। उसके बाद छड़ जितना लंबा होगा ऊष्मा का प्रवाह उतना कम होगा, ऊष्मा उतना दूर तक जाएगा तो ऊष्मा कम जाएगा। तो Q प्रोपोर्शनल टू होगा वन बाई एल, मतलब कि यहाँ पर जो ऊष्मा प्रवाह है वो लंबाई के व्युत्क्रमानुपाती होगा। Q प्रोपोर्शनल लिखाएगा one by L, one by L मतलब व्युत्क्रमानुपाती। इन सबको हम मिला के लिखते हैं तो क्या आएगा, Q प्रोपोर्शनल A ब्रैकेट में T one minus T two bracket close, उसके बाद ऊपर में ही स्मॉल टी आ जाएगा टाइम, और नीचे में आ जाएगा बटे एल। बराबर करने के लिए एक नियतांक लगाते हैं, वो नियतांक मान लेते हैं के है। तब यहाँ पर जो के है वो एक अनुपातिक नियतांक है, और इसी के को हम क्या कहेंगे, ऊष्मा चालकता गुणांक। क्या कहेंगे के को, ऊष्मा चालकता गुणांक। इसकी परिभाषा बनाने के लिए हम यहाँ पर ए को जो है मतलब अनुप्रस्थ काट का जो क्षेत्रफल है, हमारा जो चालक है उसका जो क्रॉस सेक्शन एरिया है उसको हम एकांक ले लेते हैं। तापांतर T one minus T two को भी एक ले लेते हैं, एक सेल्सियस।
और जो समय है, जितने कितने समय तक हमने प्रवाहित किया, मान लेते हैं एक सेकंड तक प्रवाहित किया, और जो छड़ की लंबाई है उसको भी एक ले लेते हैं। तो इन सारे चीज़ों को एक एक अगर हम ले लेंगे तो Q का जो वैल्यू आएगा, Q बराबर आ जाएगा K, Q बराबर क्या आ जाएगा K। तो क्या परिभाषा निकल जाएगी K की, ऊष्मा चालकता गुणांक की? ऊष्मा चालकता गुणांक किसी पदार्थ की वह मात्रा है जो स्थायी अवस्था में उस पदार्थ की एकांक लंबाई एवं एकांक अनुप्रस्थ परिच्छेद वाली छड़ से एकांक समय में चालन द्वारा प्रवाहित होती है, जबकि छड़ के आमने सामने के फलकों का तापांतर एक सेल्सियस हो। तो इस तरह से ऊष्मा चालकता की, ऊष्मा चालकता गुणांक की परिभाषा निकल जाती है। अगर हम ऊष्मा चालकता गुणांक का मात्रक देखें तो जो समीकरण है Q बराबर K into A bracket में T one minus T two into small T by L, उस इक्वेशन में K को हम इधर ले आएंगे और Q को जो है पक्षांतर कर देंगे तो K equal to आएगा Q into L by A और कोष्टक में T one minus T two कोष्टक बंद इंटू स्मॉल टी। अब K का मात्रक के लिए K का मात्रक क्या होगा, Q का मात्रक, फिर L लंबाई का मात्रक, फिर A area का मात्रक, फिर T one minus T two जो तापांतर है, तापांतर भी ताप ही होगा तो उसका मात्रक, फिर T मतलब समय का मात्रक तो रख देंगे। Q ऊर्जा है, ऊष्मीय ऊर्जा है, ऊर्जा मतलब कार्य, उसका मात्रक होता है जूल, लंबाई का मात्रक मीटर, एरिया का मात्रक मीटर स्क्वायर, तापांतर मतलब ताप, उसका मात्रक है केल्विन। ये हम एसआई में ले रहे हैं, ध्यान रखिएगा, एसआई मात्रक बना रहे हैं अभी। तो और टी जो है समय है सेकेंड, तो मीटर से नीचे मीटर स्क्वायर है तो कट जाएगा और नीचे में एक ही मीटर बचेगा, तो K का मात्रक क्या बनेगा, जूल प्रति मीटर प्रति केल्विन प्रति सेकेंड, जूल और बटे में क्या आएगा मीटर केल्विन सेकेंड। ये बन जाएगा एसआई मात्रक ऊष्मा चालकता गुणांक का। अगर सीजीएस में निकालना है तो सिंपल है, जूल के बदले हमें कैलोरी लिखना है और मीटर के बदले सेंटीमीटर, केल्विन के बदले सेल्सियस लिख देते हैं और सेकंड का सेकंड रह जाएगा। तो इस तरह से सीजीएस में मात्रक क्या बन जाएगा, कैलोरी प्रति सेंटीमीटर सेल्सियस सेकंड, कैलोरी बटे सेंटीमीटर सेल्सियस सेकंड।
इसका विमीय सूत्र भी देख लेते हैं, क्या होगा। एग्जाम में जो है ऊष्मा चालकता गुणांक का विमीय सूत्र पूछा जाता है या फिर क्वेश्चन में भी आ जाता है यूज़ करने के लिए न्यूमेरिकल क्वेश्चन में। तो विमीय सूत्र के लिए के का जो एक सूत्र है, के का जो समीकरण है, के बराबर क्यू एल बाई ए कोष्टक में T one minus T two T, उसका इस्तेमाल करेंगे। तो क्यू का विमीय सूत्र, क्यू क्या है? क्यू ऊर्जा है, तो ऊर्जा का विमीय सूत्र, ऊर्जा का विमीय सूत्र कार्य के विमीय सूत्र के बराबर होता है। तो एम एल स्क्वायर टी का पावर माइनस टू, फिर एल का स्मॉल एल का विमीय सूत्र कैपिटल एल लंबाई का हो जाएगा, ए के बजाय एल स्क्वायर, फिर T one minus T two ताप है तो उसका के, केल्विन का के लेंगे कैपिटल के, फिर स्मॉल टी का समय हो जाएगा तो ये टी हो जाएगा। इसको सॉल्व करेंगे तो एल स्क्वायर से एल स्क्वायर कट जाएगा और हमारे पास आएगा एम एल टी का पावर माइनस थ्री और के का पावर माइनस वन। तो ये के का विमीय सूत्र होगा। ये आपको याद रख सकते हैं या फिर आप निकाल भी सकते हैं। अच्छा, जो के है, ऊष्मा चालकता गुणांक है, वो पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है। मतलब कि पदार्थ कैसा है, अलग-अलग पदार्थों के लिए ऊष्मीय चालकता गुणांक अलग-अलग होगा। जैसे हम देखें, चांदी के लिए इसका मान है 406 और जो भी उसका मात्रक है, और तांबे के लिए है तीन सौ पचासी, एल्युमिनियम के लिए है 245 और जल के लिए है शून्य दशमलव आठ, कांच के लिए भी है शून्य दशमलव आठ। ये टेबल आप देख सकते हैं, विभिन्न पदार्थों का ऊष्मीय चालकता गुणांक यहाँ पर दिया गया है। मतलब कि जो पदार्थ ऊष्मा का अच्छा चालक है, उष्मा उसका ऊष्मीय चालकता गुणांक अधिक होगा, और जो पदार्थ ऊष्मा का अच्छा चालक नहीं है, मतलब कि जो कुचालक है, उसका ऊष्मीय चालकता गुणांक कम होगा। जैसे आप देख सकते हैं, जल या फिर जो कांच है, ऊष्मा के कुचालक होते हैं, उसमें ऊष्मा बहुत ही कम प्रवाहित होती है, तो उसका ऊष्मा चालकता गुणांक शून्य दशमलव आठ है। और चांदी जो कि ऊष्मा का बहुत अच्छा चालक है, ऊष्मा उष्मा उसका ऊष्मा चालकता गुणांक कितना है, 406। अब कुछ यहाँ पर गौर करने वाली चीज़ें हैं। जो पदार्थ ऊष्मा का जितना अच्छा चालक होता है उसका ऊष्मा चालकता गुणांक उतना अधिक होता है। सेकंड चीज, जो शुद्ध धातुएं होती हैं, अगर उनको हम गर्म करें तो उनका ऊष्मा चालकता घटते जाता है।
शुद्ध धातुओं को गर्म करें तो उनकी ऊष्मा चालकता घटते जाती है। बच्चों, कुछ विशेष बातें जो आपको याद रखनी है। जिस पदार्थ का ऊष्मा चालकता गुणांक जितना ज़्यादा होता है वो ऊष्मा का उतना अच्छा चालक होता है, और जो पदार्थ, जिस पदार्थ का ऊष्मा चालकता गुणांक कम होता है वो ऊष्मा का उतना अच्छा चालक नहीं होता है या फिर ऊष्मा का कुचालक होता है। एक जो आदर्श सुचालक होता है या फिर पूर्ण सुचालक, उष्मा उसका, उसका ऊष्मा चालकता गुणांक अनंत होता है, और जो पूर्ण कुचालक होता है उसका ऊष्मा चालकता गुणांक शून्य होता है। लेकिन प्रकृति में दोनों ही संभव नहीं है, न ही पूरी तरह से अनंत ऊष्मा चालकता गुणांक वाला पदार्थ संभव है, न ही पूरी तरह से ऐसा पदार्थ जिसका ऊष्मा चालकता गुणांक जीरो है, ऐसा भी संभव नहीं है। दूसरी बात यह है कि जो शुद्ध धातुएं हैं उनका ऊष्मा चालकता ताप बढ़ने के साथ साथ घटता है, लेकिन जो पानी है उसका ऊष्मा चालकता ताप बढ़ने के साथ साथ बढ़ता है, ये आपको याद रखना है। तीसरी बात, एक ऊष्मा प्रवाह की दर ये आपको पूछी जा सकती है। तो ऊष्मा प्रवाह की दर जिसको हम H से रिप्रेजेंट करेंगे और H बराबर होगा Q by T। Q जो हमने निकाला था उसमें T का भाग दे देंगे तो Q by T आएगा K into A bracket में T one minus T two upon L. तो इस इक्वेशन के द्वारा ऊष्मा प्रवाह की दर को रिप्रेजेंट किया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। आइए अब हम ऊष्मा प्रवाह से संबंधित कुछ चीज़ों के बारे में जानते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं ऊष्मीय प्रतिरोध। अच्छा, प्रतिरोध नाम आपने सुना होगा। प्रतिरोध कहाँ आता है? इलेक्ट्रिसिटी में, ओम के नियम में आता है प्रतिरोध। प्रतिरोध आर क्या होता है ओम के नियम में? विभवांतर बटे धारा। तो यहाँ भी इसी तरह से ऊष्मीय प्रतिरोध को देखेंगे। वहाँ प्रतिरोध क्या होता था? धारा के रास्ते में आने वाली रुकावट। तो यहाँ भी जो ऊष्मीय प्रतिरोध क्या होता है? ऊष्मा जो प्रवाह होता है उसके रास्ते में जो रुकावट होती है उसको हम ऊष्मीय प्रतिरोध कहेंगे। तो जिस तरह से प्रतिरोध का सूत्र होता था विभवांतर बटे धारा, तो यहाँ ऊष्मीय प्रतिरोध का भी सूत्र क्या होगा? विभवांतर के बदले आ जाएगा तापांतर, और जो धारा होता था वहाँ करंट होता था, यहाँ पर ऊष्मीय धारा होगा। ऊष्मीय धारा के बारे में हमने बात करी थी। ऊष्मीय धारा क्या होता है? H बराबर Q by T।
मतलब कि ऊष्मा प्रवाह की दर, इसको एस से हम दर्शाए थे। तो ऊष्मीय प्रतिरोध इस तरह से होता है। तो अगर हम इसकी परिभाषा की बात करें तो उसका परिभाषा है कि किसी चालक के सिरों के बीच तापांतर और उसमें ऊष्मा प्रवाह की दर के अनुपात को हम ऊष्मीय प्रतिरोध कहते हैं। अब इसका सूत्र देख लेते हैं। तो मान लेते हैं कि एक एल लंबाई की एक छड़ है और उसके पहले सिरे का ताप T1 है और दूसरे सिरे का ताप T2 है। अब यदि T सेकेंड में बहने वाली ऊष्मा की मात्रा इस छड़ से जो है T second में बहने वाली ऊष्मा की मात्रा Q हो तो इस छड़ का जो ऊष्मीय प्रतिरोध होगा वो क्या हो जाएगा? R बराबर, ऊष्मीय प्रतिरोध को भी R से दर्शाएँगे तो R बराबर T1 one minus T two मतलब जो तापांतर है बटे H। H जो है ऊष्मीय धारा है, H का मान जो फिर रख देंगे Q by T, तो इस प्रकार से हमारे पास आएगा ब्रैकेट में T one minus T two bracket close into T small T बटे Q, ये आ जाएगा प्रतिरोध का मान। अब हमें पता है कि जो ऊष्मा होता है, ऊष्मा Q होता है, उसका मान होता है जो हमने पहले देखा था, ऊष्मा Q बराबर K गुणित A bracket में T one minus T two तापांतर bracket close into small T बटे L। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पर L बाई के बराबर T one minus T two bracket में ब्रैकेट क्लोज फिर स्मॉल टी का गुणा हो जाएगा बटे क्यू। ये समीकरण नंबर दो और पहले जो प्रतिरोध निकला था वो समीकरण नंबर एक। यहाँ पर दोनों समीकरणों को हम तुलना करेंगे तो ऊष्मीय प्रतिरोध का जो मान आएगा वो आएगा आर बराबर एल बाई के ए। इस समीकरण से स्पष्ट है कि अगर ऊष्मा चालकता ज़्यादा है तो प्रतिरोध कम होगा। जितनी ज़्यादा ऊष्मा चालकता होगी ऊष्मीय प्रवाह उतना अच्छे से होगा क्योंकि प्रतिरोध तब कम होगा। और अगर ऊष्मीय चालकता कम है तो प्रतिरोध ज़्यादा होगा। जैसे हम देखे थे कांच और जो जल है उसका जो ऊष्मीय चालकता है कम है तो उसमें प्रतिरोध ज़्यादा होगा। उसमें ऊष्मा को प्रवाह करने के लिए, ऊष्मा को प्रवाहित करने के लिए ज़्यादा मतलब प्रतिरोध का सामना करना पड़ेगा। अब हम आर का जो मात्रक है उसको देख लेते हैं, प्रतिरोध के मात्रक को देख लेते हैं। तो ऊष्मीय प्रतिरोध का मात्रक क्या होगा? उसके लिए जो तापांतर है उसका मात्रक, तापांतर का मात्रक भी ताप ही हो जाएगा।
और स्मॉल टी का मात्रक समय सेकेंड हो जाएगा, और क्यू, क्यू जो कि ऊष्मा है, ऊष्मा मतलब ऊर्जा, तो उसका मात्रक जूल। तो आर का जो एसआई मात्रक क्या हो जाएगा? केल्विन सेकेंड प्रति जूल, केल्विन सेकेंड प्रति जूल। अच्छा, इसमें अगर सेकेंड को नीचे ले आए हम तो जूल के नीचे आ जाएगा, केल्विन बटे जूल प्रति सेकेंड, केल्विन बटे जूल प्रति सेकेंड। और हमें पता है जूल प्रति सेकेंड क्या होता है, वाट होता है। तो यहाँ पर आर का जो एसआई मात्रक, ऊष्मीय प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या हो जाएगा? केल्विन प्रति वाट। क्या हो जाएगा? केल्विन प्रति वाट। अब इसका विमीय सूत्र भी देख लेते हैं। परीक्षाओं में क्या है, ऊष्मीय प्रतिरोध का विमीय सूत्र भी कभी कभार पूछ लेता है। तो विमीय सूत्र के लिए सूत्र का प्रयोग करेंगे हम, पहले वाले सूत्र का, समीकरण एक का, आर बराबर T one minus T two bracket में और into small T by Q. तो आर का विमीय सूत्र क्या हो जाएगा? T one minus T two का विमीय सूत्र, तापांतर का विमीय सूत्र मतलब ताप का विमीय सूत्र, फिर टी का विमीय सूत्र और बटे क्यू का विमीय सूत्र। तो रख देंगे विमीय सूत्र को, तापांतर मतलब ताप का के केल्विन लेंगे और स्मॉल टी मतलब समय का कैपिटल टी और क्यू जो कि ऊष्मीय ऊर्जा है, तो ऊर्जा का विमीय सूत्र हो जाएगा एम एल स्क्वायर टी का पावर माइनस टू। और सबको थोड़ा सा हल करेंगे तो हमारे पास फाइनली जो ऊष्मीय प्रतिरोध का विमीय सूत्र होगा वो क्या होगा? एम का पावर माइनस वन, एल का पावर माइनस टू, टी का पावर माइनस थ्री और के, ये हो जाएगा आर का विमीय सूत्र। अब हम देखते हैं ऊष्मीय प्रतिरोधकता। ऊष्मीय प्रतिरोधकता क्या होता है? ऊष्मीय जो चालकता है उसका जो व्युत्क्रम होता है उसे ही हम क्या कहते हैं? ऊष्मीय प्रतिरोधकता। ऊष्मीय प्रतिरोधकता मतलब ऊष्मीय चालकता का व्युत्क्रम। सूत्र के रूप में अगर देखेंगे तो ऊष्मीय प्रतिरोधकता क्या होगा? बराबर एक बटे ऊष्मीय चालकता मतलब एक बटे के। ये ऊष्मीय प्रतिरोधकता का सूत्र हो जाएगा। आइए अब हम समतापी पृष्ठ के बारे में जानते हैं कि समतापी पृष्ठ या आइसोथर्मल सरफेस क्या होता है। देखिए, जब हम किसी छड़ को जब गर्म करते हैं तो हम जानते हैं कि वो उसका जो प्रत्येक क्रॉस सेक्शन का, प्रत्येक परिच्छेद का तापमान जो है बढ़ते जाता है। फिर एक समय ऐसा आता है कि उसके प्रत्येक परिच्छेद का तापमान बढ़ना बंद हो जाता है और उस स्थिति को कहते हैं स्थायी अवस्था। स्थायी अवस्था में जो छड़ है या जो चालक है उसके अलग-अलग क्रॉस सेक्शन का तापमान अलग-अलग होता है।
लेकिन वो उतने पे ही रहता है। तापमान बढ़ना बंद हो जाता है है ना, तापमान और नहीं बढ़ता। परिवर्ती में क्या है, तापमान बढ़ते रहता है, अलग-अलग हिस्सों का तापमान बढ़ते रहता है, और स्थायी में क्या होता है, तापमान बढ़ना बंद हो जाता है, लेकिन उस समय भी अलग-अलग हिस्सों का तापमान अलग-अलग होता है। तो कोई जैसे एक छड़ है, ये है, और इसमें कोई एक परिच्छेद है, इसका तापमान कुछ होगा, और उसके आगे एक एक परिच्छेद ले लेते हैं, एक अनुप्रस्थ परिच्छेद ले लेते हैं, उसका तापमान कुछ होगा। तो छड़ के किसी एक हिस्से में अगर एक फलक हम काट कर अलग करें तो वो जो फलक है उसका तापमान उस फलक के प्रत्येक बिंदु पर तापमान जो है समान होगा। तो ऐसे पृष्ठों को किसी छड़ में या किसी चालक के ऐसे पृष्ठों को जहाँ पर पृष्ठ के प्रत्येक हिस्से का तापमान समान हो, उसको हम कहते हैं समतापी पृष्ठ। अगर हम इसको और अच्छे से कहें परिभाषा के रूप में, तो किसी चालक के अंदर ऐसे पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर ताप एक समान होता है, उसे हम समतापी पृष्ठ कहते हैं। ध्यान रहे, जो समतापी पृष्ठ है, समतापी पृष्ठ में ऊष्मा एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक नहीं जा सकती, क्योंकि समतापी पृष्ठ है तो ऊष्मा जो है, ऊष्मा को गमन करने के लिए तापांतर चाहिए। तो समतापी पृष्ठ में एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक नहीं जा सकती। लेकिन दो समतापी पृष्ठ हैं तो किसी समतापी पृष्ठ का ताप ज़्यादा है और किसी समतापी पृष्ठ का ताप कम है, तो एक समतापी पृष्ठ से दूसरे समतापी पृष्ठ तक ऊष्मा जो है जा सकती है। लेकिन एक समतापी पृष्ठ है तो उस समतापी पृष्ठ में ऊष्मा जो है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक नहीं जाएगी। ध्यान रखिए, जो समतापी पृष्ठ हैं वो समतल हो सकते हैं और गोलाकार हो सकते हैं और साथ ही बेलनाकार भी हो सकते हैं। ये तीन प्रकार से समतापी पृष्ठ हो सकते हैं। आइए अब हम देखते हैं ताप प्रवणता क्या होता है। हमें पता है कि ताप की स्थायी दशा में अलग-अलग समतापी पृष्ठों के ताप अलग-अलग होते हैं और ऊष्मा प्रवाह की दिशा में जो समतापी पृष्ठों के ताप है वो कम होते जाता है। तो ताप प्रवणता क्या होता है कि दो समतापी पृष्ठों के बीच दूरी के साथ ताप परिवर्तन की जो दर होता है उसको हम ताप प्रवणता कहते हैं। दो समतापी पृष्ठों के बीच दूरी के साथ ताप परिवर्तन का जो दर होता है उसको हम क्या कहते हैं, ताप प्रवणता। इसका सूत्र क्या हो जाएगा? इसके सूत्र को देखने के लिए हम मानते हैं कि एक छड़ है हमारे पास, या कोई चालक है, चालक छड़ है, और उसके दो समतापी पृष्ठ ले लेते हैं। पहला समतापी पृष्ठ है टी जिसका तापमान T है और उसके आगे एक समतापी पृष्ठ है, उसका तापमान तापमान कम होगा, उष्मा प्रवाह की दिशा में आगे बढ़ेंगे तो तापमान कम होगा, तो उसका ताप हम ले लेते हैं T माइनस डेल टी, क्योंकि तापमान कुछ कम होगा तो T माइनस डेल टी। अब दोनों के बीच की जो दूरी है वो डेल एक्स मान लेते हैं। ताप प्रवणता क्या होती है? दूरी के साथ ताप परिवर्तन की दर। तो यहाँ ताप प्रवणता का सूत्र हो जाएगा T minus del T minus T, ये ताप में परिवर्तन हो गया T minus del T bracket close minus T बटे del X. T minus del T minus T में टी और टी कट जाएगा, क्या बचेगा? माइनस डेल टी बटे डेल एक्स। तो ये ताप प्रवणता का सूत्र होता है minus del T by del X. यहाँ पर जो ऋण चिन्ह है वो इस बात को इंगित करता है कि दूरी बढ़ने के साथ साथ तापमान कम होता है। तो यहाँ पर ये ध्यान देना है। इसका मात्रक क्या हो जाएगा? इसका मात्रक होगा एसआई मात्रक, तापमान का केल्विन ले लेंगे और दूरी का मीटर ले लेंगे, तो एसआई मात्रक हो जाएगा केल्विन प्रति मीटर। और सीजीएस मात्रक में ताप को हम सेल्सियस ले सकते हैं और दूरी को सेंटीमीटर लेते हैं, तो सीजीएस में हो जाएगा सेल्सियस प्रति सेंटीमीटर। इसी तरह से इसका विमीय सूत्र भी निकाल सकते हैं। विमीय सूत्र देख लेते हैं। डेल टी का विमीय सूत्र मतलब तापमान का विमीय सूत्र केल्विन, और डेल एक्स का विमीय सूत्र, डेल एक्स लंबाई है तो उसका विमीय सूत्र एल हो जाएगा, तो के बाई एल, इसको अगर अच्छे से लिखेंगे तो M zero L minus one और टी ज़ीरो, क्योंकि समय नहीं है, टी का पावर ज़ीरो और के, तो ये उसका विमीय सूत्र हो जाएगा। यहाँ पर एक विशेष ध्यान देने वाली बात है कि जो ताप प्रवणता होता है वो एक सदिश राशि है। देखिए जो ताप है ना वो अदिश राशि होता है, लेकिन ताप प्रवणता जो है सदिश राशि है। किसी भी जो अदिश राशि है उसका अगर हम प्रवणता लेते हैं वो एक सदिश बन जाता है। कोई भी स्केलर क्वांटिटी का जब हम ग्रेडियंट लेते हैं तो क्या हो जाता है, वेक्टर बन जाता है। और ये जो ताप प्रवणता है वो हमेशा हायर लेवल की टेम्परेचर की तरफ इंगित करता है, मतलब कम ताप से इसकी जो दिशा होगी कम ताप से अधिक ताप की ओर होगी। हमेशा ग्रेडियंट जो है वो मैक्सिमम इंक्रीज को बताता है। तो ताप प्रवणता की दिशा कम ताप से अधिक ताप की ओर होगी, मतलब कि ताप प्रवणता के ताप प्रवणता की दिशा ऊष्मा प्रवाह की दिशा के विपरीत होगी, क्योंकि ऊष्मा प्रवाह अधिक ताप से कम ताप की ओर होता है और ताप प्रवणता कम ताप से अधिक ताप की ओर। तो ताप प्रवणता की जो दिशा है ऊष्मा प्रवाह की दिशा के विपरीत होगी और ताप प्रवणता एक सदिश राशि है, इस बात को आपको ध्यान रखना है।
अब हम ऊष्मा चालकता अलग अलग पदार्थों की ऊष्मा चालकताओं की तुलना के लिए एक प्रयोग किया गया। ये सत्रह सौ नवासी में इंजन हॉज के द्वारा ये प्रयोग किया गया। तो इस प्रयोग को देखते हैं। इस प्रयोग का उद्देश्य क्या है कि अलग अलग जो पदार्थ हैं उनके ऊष्मा चालकताओं में तुलना करना। यहाँ पर हम डायरेक्ट हम किसी पदार्थ का ऊष्मा चालकता नहीं निकाल रहे हैं। डायरेक्ट निकालने के लिए भी आगे सरल का प्रयोग है, उसको देखेंगे। फिलहाल हम अलग अलग पदार्थों का कैसे तुलना करते हैं उसको देख लेते हैं। तो ये इंजन हॉज का प्रयोग है, इसमें आप देख सकते हैं क्या है इसमें, इसका उपकरण कैसा है। एक धातु का एक खोखला पात्र है, आयताकार धातु का खोखला पात्र है और उसमें खांचे बने हुए हैं साइड में, और उन खांचों में अलग अलग धातुओं की छड़ों को जो है वो खांचों में लगाया गया है। है ना। वो जो धातुओं की जो छड़ें हैं समान लंबाई की हैं और समान मोटाई की भी हैं, लेकिन अलग अलग धातु हैं और उनको खांचे में कॉर्क की सहायता से फिट किया जाता है और उतनी लंबाई को बाहर किया जाता है जितनी की सब में समान हो, मतलब समान लंबाई बाहर किया जाता है। उसके बाद सभी धातु की छड़ों में समान मोटाई का जो है मोम है उसको लेप दिया जाता है। समान मोटाई का मोम सभी धातुओं में उसका लेपन कर दिया जाता है। अब ये काम कैसे करता है, तो हम क्या करते हैं, जो धातु का खोखला पात्र है उसमें गर्म तेल या फिर पानी को डालते हैं। तो ऐसा करने से क्या होगा, जो उष्मा है वो अधिक ताप से गर्म सिरे से ठंडे सिरे की ओर प्रवाहित होगी। तो इससे जो मोम की परत जो चढ़ी है वो पिघलेगा, मोम की परत धीरे धीरे पिघलेगा और जब स्थायी दशा आ जाएगा तो मोम की जो परत है वो पिघलना बंद हो जाएगा। तो जब मोम की परत पिघलना बंद हो जाएगा उस स्थिति में हम जो है कितना मोम, कितनी लंबाई तक मोम पिघला है अलग अलग धातुओं की छड़ों में, उसको हम नोट कर लेंगे। तो मान लो अलग अलग जो छड़ है उसमें अलग अलग मोम की लंबाइयाँ मिलेंगी। जैसे मान लेते हैं वो L one, L two, L three इस तरह से हैं। और अगर उसके संगत जैसे एल वन किसी मोम के जो परत है वो एल एल वन जो है पिघला है, एल वन लंबाई में पिघला है और उस धातु का जो ऊष्मा चालकता है के वन है, और जो दूसरा धातु है जिसमें मोम कितना दूर तक पिघला है एल टू और उसका ऊष्मा चालकता के टू है, और इस तरह से तीसरा जो छड़ है उसका के थ्री है, उसका जो ऊष्मा चालकता इस तरह से फिर आगे बढ़ते जाएगा। अगर इस तरह से हैं तो यहाँ पर एक सूत्र आता है, एक हम कह सकते हैं यहाँ पर कि के वन अनुपात के टू अनुपात के थ्री बराबर एल वन स्क्वायर अनुपात एल टू स्क्वायर अनुपात एल थ्री स्क्वायर अनुपात। मतलब कि उसके जो ऊष्मा चालकताओं का जो अनुपात है वो मोम कितना लंबाई तक पिघला है उस दूरी के वर्ग के अनुपातों के बराबर होता है। अगर इसको हम सम्मिलित करके एक इसको मिलाकर एक सूत्र हम बना सकते हैं। सूत्र क्या होगा? के अनुक्रमानुपाती एल स्क्वायर, मतलब कि जो ऊष्मा चालकता गुणांक है वो अनुक्रमानुपाती किसके होगा? छड़ में मोम जितनी दूरी तक पिघली है उस लंबाई के वर्ग के। किसी छड़ में, हौज के प्रयोग में छड़ में जो छड़ लगा हुआ है उसमें मोम जितनी दूरी तक पिघली है, जितनी लंबाई तक पिघली है उसके वर्ग के ऊष्मा चालकता जो है अनुक्रमानुपाती होगा एल के वर्ग के। इस प्रकार ताप की स्थायी अवस्था में किसी छड़ के पदार्थ की ऊष्मा चालकता उस छड़ के पिघले हुए मोम की लंबाई के वर्ग के अनुक्रमानुपाती होती है। और अगर हमारे पास दो छड़ हैं, दो छड़ हैं तब ये सूत्र हो जाएगा, जैसे दो छड़ हैं और पहला छड़ का ऊष्मा चालकता गुणांक के वन है और दूसरे छड़ का ऊष्मा चालकता गुणांक के टू है, उस कंडीशन में क्या हो जाएगा ये सूत्र? के वन बाई के टू बराबर L one square by L two square. इस सूत्र को थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे, आगे बढ़ाएंगे तो के वन बराबर हो जाएगा के टू गुणित L one square by L two square. अगर यहाँ पर दो छड़ में से किसी भी एक छड़ का हमें ऊष्मा चालकता गुणांक पता है तो हम दूसरे छड़ का ऊष्मा चालकता गुणांक पता कर सकते हैं। जैसे इस सूत्र में देखिए, अगर के टू का हमें ऊष्मा चालकता गुणांक पता है तो हम के टू मतलब कि दूसरे वाले छड़ का ऊष्मा चालकता गुणांक पता है के टू है, तो हम पहले वाले छड़ का ऊष्मा चालकता गुणांक के वन ज्ञात कर सकते हैं।